Yes, students, I am Artud Sundkar और आज मैं आपनों के लिए एक बहुत important mindset ले कर क्या है जो है feminization of labor feminization of labor जो है उसको समझने के लिए सबसे पहले आपको यह समझना हुआ कि feminization क्या होता है तो feminization हम किसे कहते है feminization मतलब होता है naari current यानि कि जो या हम इसे कह सकते है is three current इसका मतलब यह होता है कि increasing number of female किसी vicious sector में जब female characteristics increase हो जाए उसे हम कहते है feminization यानि feminization of labor क्या हुआ फिर? लेबर एक section है यानि श्रम जो श्रम करने वाले लोग है जब उसमें महिलाओं की संख्या बहुत जादा बढ़ जाएगी the increasing number of women in the labor class is called as feminization of labor उसी को हम लोग इस तरी करण कहते हैं ठीक श्रम का समझ गें? तो श्रम का इस तरी करण यानि कि श्रम में जो श्रम करने वाले लोग है उसमें महिलाओं की संख्या तहतिक बढ़ जाना ठीक स्टूटेंट्स तो अभी इस चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए इससी बात क्योंकि ऐसे बहुत सारे important videos मैं आप लोग को लेकर किया आप लोग के लिए short concepts के रूप है thank you very much all the best